नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मालदीव की पूर्व रक्षा मंत्री मारिया दीदी ने कहा है कि मालदीव गलत वजहों से भारत और खासकर वहां के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर चर्चा में है। मीडिया हाउस फर्स्ट फोर्स के डिफेंस समिट में मारिया ने कहा, हम लोग ऐसे नहीं हैं, हमें विदेशियों का मालदीव आना पसंद है। हम सभी लोगों को मालदीव आने का न्योता देते हैं। मारिया 2018 से 2023 तक मोहम्मद सोलिह की सरकार के दौरान मालदीव की रक्षा मंत्री थी। उन्होंने कहा, जलवायु परिवर्तन मालदीव के अस्तित्व के लिए खतरा है। जब एशिया में सुनामी आई थी तब हमें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। उस वक्त भारत पहला देश था जो हमारी मदद के लिए आगे आया था। इसके अलावा भारतीय सेना ने भी हमेशा हमारी मदद की है। आज मालदीव में चीनी जहाज मौजूद है। हम नहीं चाहते कि हम किसी ऐसी परिस्थिति में फंस जाएं जो हमें जंग में धकेल दे। पूर्व रक्षा मंत्री ने कहा, देश और क्षेत्र की भलाई के लिए हमें पड़ोसी देशों के साथ स्थिरता और दोस्ती बनाए रखना जरूरी है। जब हमारी मालदीव डेमोक्रेटिक पार्टी सत्ता में थी तब हम हमेशा पड़ोसियों के साथ बेहतर संबंध बनाते थे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।